नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shaka Samvat 1946, Vikram Samvat 2081, आज चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि और दिन मंगलवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 23 अप्रैल सन 2024, आज यानी 23 अप्रैल को स्नान दान व्रत आदि की चैत्री पूर्णिमा है। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। हरियाणा में आईएनएलडी ने जारी की दूसरी लिस्ट, तीन सीटों पर घोषित किए अपने प्रत्याशी। हरियाणा में पहली बार शुरू होगी सिविल अस्पताल में आर्थोडोंटिक ओपीडी, दांत मरीजों को मिलेगा सस्ता इलाज। चार वर्षीय स्नातक डिग्री वाले कर सकेंगे पीएचडी, यूजीसी के अध्यक्ष ने दी जानकारी। हरियाणा में सरपंच एसोसिएशन का ऐलान, बोले गांव में नहीं होने देंगे भाजपा उम्मीदवारों की एंट्री, आईएनडीआईए गठबंधन को समर्थन। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर बोले एक तरफा कुश्ती में मजा नहीं आ रहा, कांग्रेस जल्द उतारे अपने प्रत्याशी। Kisan Andolan अपडेट, जींद में हुई महापंचायत, हाईवे किया जाम, 27 अप्रैल तक रिहाई नहीं हुई तो लेंगे बड़ा फैसला। मंडी अटेली में सरसों की खरीद के लिए रोस्टर सिस्टम जारी, बताएंगे पूरी अपडेट। रोहतक कोर्ट में आई ड्राइवर के पदों पर भर्ती, आठवीं पास उम्मीदवार करे अपने आवेदन। मनोहर लाल खट्टर बोले Dushyant Chotala दोषी तो बख्शेंगे नहीं। हरियाणा के पूर्व सीएम मनोहर लाल ने कहा आरोप लगे तो जांच होगी, हम किसी को बख्शते नहीं। वेंकैया नायडू समेत तीन को पद्म विभूषण, मिथुन चक्रवर्ती, उषा उथुप को पद्म भूषण, तो वहीं राष्ट्रपति ने पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किया। एमडीएच व एवरेस्ट समेत सभी कंपनियों के मसाले जांचे जाएंगे। हांगकांग और सिंगापुर में बैन के बाद भारत सरकार का एक्शन, इन प्रोडक्ट से कैंसर का बताया खतरा। और अब हर उम्र के लोग करा सकेंगे अपने हेल्थ इंश्योरेंस। आईआरडीएआई ने हटाई एज लिमिट, कैंसर और एड्स से पीड़ित भी ले सकेंगे पॉलिसी। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा में आने वाले दिनों में मौसम सामान्य रहने वाला है। हरियाणा में इस सप्ताह मौसम साफ रहने की संभावना है। फिलहाल बरसात की संभावना मौसम विभाग ने नहीं जताई है। मौसम विभाग ने 26 अप्रैल के बाद ही मौसम परिवर्तन होने की आशंका जताई है। ऐसे में फसलों की कटाई कर रहे किसानों के लिए राहत भरी खबर है। हरियाणा राज्य में मौसम आमतौर पर 25 अप्रैल तक परिवर्तनशील रहेगा, मगर खुश्क रहने की संभावना है। इस दौरान बीच बीच में हल्के बादल आने की भी उम्मीद जताई गई है। दिन में तापमान में हल्की बढ़ोतरी रहने, परंतु रात्रि तापमान में हल्की गिरावट होने की आशंका है। बीच बीच में हल्की गति से हवाएं भी चलेंगी। वहीं छब्बीस अप्रैल के बाद मौसम में फिर से बदलाव होगा। फिलहाल मई में तापमान 40 डिग्री सेल्सियस को भी पार कर जाएगा। मई में प्रचंड गर्मी पड़ने की संभावना है, साथ में लू भी चलेगी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज रोहतक में ड्राइवर के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वो अपने आवेदन भेज सकते हैं। पुरुष या महिला जो भी उम्मीदवार इच्छुक हैं वो अपने आवेदन भारतीय डाक के माध्यम से भेजें। आवेदन करने की आखिरी तारीख उनतीस अप्रैल 2024 है। इन पदों के लिए उम्मीदवार का आठवीं पास होना जरूरी है। आवेदक के पास एलटीवी लाइसेंस व कार चलाने का दो साल का अनुभव मांगा गया है। उम्मीदवार ने आठवीं कक्षा में हिंदी या पंजाबी कोई भी एक विषय पढ़ा हो। किसी भी वर्ग के उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु बयालीस वर्ष तय की गई है। इन पदों के लिए आपको ऑफलाइन आवेदन भेजने होंगे।
अगर आपने अभी तक अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक नहीं करवाया है तो अब आपको थोड़ा अलर्ट होने की आवश्यकता है। बता दें कि आधार कार्ड और पैन कार्ड को हजार रुपए के जुर्माने के साथ लिंक करवाने की आखिरी तारीख 30 जून है, यानी कि आपके पास कुछ ही दिनों का समय शेष बचा है। अगर पैन धारक इसे अपने आधार कार्ड से लिंक नहीं कराते हैं तो पैन कार्ड आपका 30 जून 2024 के बाद से निष्क्रिय माना जाएगा। यहाँ पर आपको एक बात और बता दें कि अस्सी वर्ष से अधिक आयु यानी कि सुपर सीनियर सिटीजन के लोग को पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करवाने की कोई आवश्यकता नहीं है। हरियाणा में बीजेपी जेजेपी गठबंधन टूटने के बाद दोनों ही पार्टियों के नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। इसी कड़ी में सूबे के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने पूर्व डिप्टी सीएम Dushyant Chotala पर जोरदार निशाना साधा। बता दें कि भ्रष्टाचार को लेकर दोनों दलों के नेता एक दूसरे पर जमकर सियासी निशाना साध रहे हैं। वहीं सीएम नायब सिंह सैनी ने Dushyant Chotala पर निशाना साधते हुए कहा कि उनकी पार्टी के विधायकों ने ही उन पर उंगली उठाई है। ऐसे में उन्हें खुद के गिरेबान में झांक कर देखना चाहिए कि उन्होंने क्या किया है और क्या नहीं किया। मुख्यमंत्री से पूछा गया था कि जेजेपी के शीर्ष नेता हाल ही के हफ्तों में अलग अलग मोर्चों पर बीजेपी सरकार पर निशाना साध रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि हमारी सरकार पारदर्शिता के आधार पर काम करती है, चाहे वह फिर पूर्व की मनोहर लाल खट्टर सरकार हो या फिर अब मेरे नेतृत्व वाली। भ्रष्टाचार पर कोई भी समझौता नहीं होगा। सीएम ने कहा कि अगर कोई भी व्यक्ति भ्रष्टाचार में लिप्त पाया गया तो सख्त कार्रवाई की जाएगी। यह पूछे जाने पर कि क्या सरकार जेजेपी विधायकों की ओर से चौटाला के खिलाफ लगाए गए आरोपों की जाँच कराएगी, तो मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कहा कि अगर हमें कोई भी आवेदन मिलता है तो हम निश्चित तौर पर जाँच कराएंगे। लोकसभा चुनाव के लिए सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटे हुए हैं। इसी कड़ी में हरियाणा में जहां भारतीय जनता पार्टी सभी 10 सीटों पर अपने उम्मीदवार घोषित कर चुकी है, जबकि कांग्रेस ने अभी तक एक भी प्रत्याशी घोषित नहीं किया है, तो वहीं इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी यानी आईएनएलडी ने 3 और सीटों पर अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। इंडियन नेशनल लोकदल ने लोकसभा चुनाव के लिए अपनी दूसरी लिस्ट जारी कर दी है। पार्टी ने फरीदाबाद लोकसभा सीट से अनूप दहिया, सिरसा से संदीप लोट और सोनीपत से सुनील तेवतिया को उम्मीदवार घोषित किया है। वहीं बाकी बची हुई सीटों पर छब्बीस अप्रैल को उम्मीदवार घोषित कर दिए जाएंगे। वहीं इनेलो ने करनाल लोकसभा सीट से पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के खिलाफ कांग्रेस को समर्थन देने की बात भी कही है। पार्टी के प्रधान महासचिव अभय सिंह चौटाला ने कहा कि यदि कांग्रेस करनाल से वीरेंद्र मराठा को उम्मीदवार बनाती है तो हमारी पार्टी यहां से किसी को भी चुनावी रण में नहीं उतारेगी और पूरी तरह से पार्टी का समर्थन मराठा को रहेगा। हरियाणा में इस सीजन में सरसों की खरीद रोस्टर सिस्टम से हो रही है। इसी क्रम में हर जिले में रोस्टर सिस्टम लागू है। वहीं महेंद्रगढ़ जिले के अंतर्गत आने वाली अटेली मंडी के मार्केट कमेटी के अधिकारियों का कहना है कि 23 अप्रैल को मोल्डा, भोरी, उनिंदा व नावदी के किसान अनाज मंडी में सरसों ला सकते हैं। इसके अलावा 24 अप्रैल को ताजपुर, तोबड़ा, गनियार व बड़गांव के किसानों से तथा 25 अप्रैल को सागरपुर, जटगुआना, खारीवाड़ा व गढ़ी रूथड़ के किसानों से सरसों खरीद की जाएगी। वहीं छब्बीस अप्रैल की बात करें तो छब्बीस अप्रैल को भूषण खुर्द, काटी व धनौंदा के किसानों से तथा सत्ताईस अप्रैल को राता व मोहनपुर के किसानों से सरसों खरीद की जाएगी। मार्केट कमेटी प्रशासन ने किसानों से मांग की है कि वे अपनी सरसों को अच्छी तरह से सुखाकर मंडी में लाएं ताकि उन्हें किसी भी परेशानी का सामना न करना पड़े। रोस्टर सिस्टम लागू होने के बाद किसान काफी खुश दिखाई दे रहे हैं। इससे उनकी फसल भी समय से खरीदी जा रही है।
पंजाब हरियाणा सीमा पर शंभू बॉर्डर के पास किसानों द्वारा रेलवे ट्रैक जाम किए जाने से रेलों के संचालन पर खासा असर देखने को मिल रहा है। इसके चलते रेल यातायात बुरी तरह से प्रभावित हो रहा है। रोजाना कई ट्रेनें रद्द हो रही हैं तो कई ट्रेनों के रूट डाइवर्ट कर उन्हें संचालित किया जा रहा है। ऐसे में ट्रेनें अपने निर्धारित समय से काफी लेट चल रही हैं। रद्द हुई ट्रेनों की बात करें तो ट्रेन नंबर जीरो सैंतालीस तैंतालीस हिसार लुधियाना ट्रेन आज यानी तेईस अप्रैल को रद्द रहेगी। वहीं ट्रेन नंबर जीरो पैंतालीस बहत्तर धुरी सिरसा ट्रेन भी तेईस अप्रैल को रद्द रहने वाली है। ट्रेन नंबर चौदह हजार छह सौ तिरपन हिसार अमृतसर ट्रेन आज रद्द रहेगी तो वही ट्रेन नंबर जीरो पैंतालीस तिहत्तर सिरसा लुधियाना ट्रेन तेईस अप्रैल यानी आज रद्द रहने वाली है। वहीं ट्रेन नंबर चौदह हजार आठ सौ पंद्रह श्री गंगानगर ऋषिकेश ट्रेन आज यानी तेईस अप्रैल को रद्द रहेगी। हरियाणा में आमजन के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। टेढ़े मेढ़े व गलत सरीखे दांतों और जबड़ों को ठीक कराने के लिए लोगों को अब पीजीआईएमएस रोहतक और प्राइवेट डेंटल अस्पतालों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, क्योंकि प्रदेश में पहली बार सोनीपत जिले के सिविल अस्पताल में ऑर्थोडोंटिक ओपीडी शुरू होने जा रही है। सरकारी अस्पतालों में विशेषज्ञ चिकित्सकों की कमी को देखते हुए प्राइवेट अस्पतालों के चिकित्सकों को सरकारी अस्पतालों में ओपीडी लगाने की अनुमति दी जा रही है, जिसके तहत सरकार की ओर से निर्धारित रेट पर मरीज के निजी लैब में टेस्ट और एक्सरे किए जा सकेंगे। वहीं सिविल अस्पताल में ऑर्थोडोंटिक ओपीडी में इलाज कराने वाले मरीजों से एक बार में दो सौ रुपए की फीस ली जाएगी। साथ ही अस्पताल में सामान उपलब्ध होने पर पंद्रह सौ रुपए में इलाज मिल सकेगा। वहीं दंत मरीजों को ऑर्थोडोंटिक उपचार के लिए प्राइवेट अस्पतालों में पच्चीस हजार रुपए से लेकर तीस हजार रुपए तक का खर्च उठाना पड़ता है, लेकिन सिविल अस्पतालों में मरीजों को यह सुविधा नाममात्र फीस पर उपलब्ध हो सकेगी। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी का कहना है कि जो छात्र चार वर्षीय स्नातक डिग्री करेंगे वे छात्र सीधे राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यानी कि नेट में शामिल होने के साथ ही पीएचडी भी कर सकते हैं। आपको बता दें कि जेआरएफ के साथ या फिर उसके बिना पीएचडी करने के लिए चार साल के स्नातक पाठ्यक्रम में न्यूनतम पिचहत्तर प्रतिशत अंक या फिर समकक्ष ग्रेड आवश्यक है। नेट के लिए भी न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ मास्टर डिग्री होना अनिवार्य था। साथ ही चार साल की स्नातक डिग्री वाले उम्मीदवार अब सीधे नेट दे पाएंगे। ऐसे उम्मीदवारों को उस विषय की परीक्षा देनी होगी जिसमें वह पीएचडी करना चाहते हैं। इसका अर्थ है कि चार वर्षीय स्नातक डिग्री करने वाले छात्र डायरेक्ट राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यानी नेट में शामिल होने के साथ ही पीएचडी भी कर पाएंगे। आज के मौजूदा समय में आधार कार्ड एक बहुत ही जरूरी डॉक्यूमेंट बन गया है। चाहे आपको सरकारी योजना का लाभ लेना हो या फिर स्कूल या फिर कॉलेज में एडमिशन लेना हो, आपको आधार कार्ड की आवश्यकता पड़ती ही है। हाल ही में यूआईडीएआई की तरफ से नागरिकों के लिए निर्देश जारी किए गए हैं कि जिन भी व्यक्तियों का आधार कार्ड 10 साल या फिर इससे ज्यादा पुराना है तो वह उसे जल्द ही अपडेट कर लें। इसके लिए यूआईडीएआई की तरफ से फ्री आधार कार्ड अपडेट करने की सुविधा भी उपलब्ध करवाई जा रही है। बता दें कि पहले फ्री में आधार अपडेट करने की लास्ट डेट को अब आगे बढ़ाकर चौदह जून दो हजार चौबीस कर दिया गया है। हरियाणा के जींद के खटकड़ गांव में हुई किसानों की महापंचायत में फैसला लिया गया कि 27 अप्रैल तक यदि अनीस खटकड़ समेत सभी किसान नेताओं को रिहा नहीं किया गया तो फिर किसान बैठक करके आंदोलन का बड़ा फैसला लेंगे। पंचायत के बाद एक घंटे के लिए जींद पटियाला नेशनल हाईवे को खटखट गांव के पास भी जाम किया गया। किसानों ने कहा कि यह केवल सांकेतिक जाम था, यदि जरूरत पड़ी तो सड़क मार्ग अनिश्चित काल के लिए भी बंद कर दिया जाएगा। महापंचायत में जगजीत सिंह डल्लेवाल पहुंचे। किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने कहा कि सरकार किसानों को नाजायज रूप से परेशान कर रही है। जिन किसानों को जेल में बंद किया गया है उनके खिलाफ कोई भी सबूत नहीं है, लेकिन किसानों के आंदोलन को कुचलने के लिए सरकार ये कदम उठा रही है। डल्लेवाल ने कहा कि Kisan Andolan जारी रहेगा और लोकसभा चुनाव के बाद बनने वाली सरकार से भी उनकी यही मांग रहेगी। महापंचायत में निर्णय लिया गया कि 27 अप्रैल तक यदि किसान नेता जेल से बाहर नहीं आए तो फिर किसान बड़े आंदोलन का निर्णय लेने को मजबूर होंगे। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का कहना है कि कांग्रेस ने अब तक अपने लोकसभा प्रत्याशी मैदान में नहीं उतारे हैं, इसी कारण एक तरफा कुश्ती में मजा नहीं आ रहा है। कांग्रेस की गहरी होती जा रही दुविधा का फायदा भाजपा को मिल रहा है। चुनाव परिणाम में यह साफ दिखाई देगा। वे सोमवार को पार्टी प्रदेश कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। बैठक के बाद पूर्व मुख्यमंत्री ने दावा किया कि लोकसभा चुनाव में भाजपा अपने सभी दस सीटों पर जीतेगी। मुख्यमंत्री Nayab Saini और वे स्वयं विधानसभाओं में विजय संकल्प रैलियां भी कर रहे हैं। वहीं एक अन्य सवाल का जवाब देते हुए मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि हरियाणा में चुनाव छठे फेज में होगा। तेरह मार्च को प्रत्याशियों की घोषणा कर दी गई थी, तो वहीं 25 मई को चुनाव होने हैं। ऐसे में प्रदेश स्तर पर जनसभाएं की जा रही हैं। नामांकन के दौरान ही पार्टी के बड़े नेता रैलियां करेंगे। बैठक में पूर्व सहकारिता मंत्री मनीष ग्रोवर व अन्य भाजपाई नेता मौजूद रहे। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि पूर्व डिप्टी सीएम Dushyant चौटाला दोषी हुए तो बख्शेंगे नहीं। सोमवार को रेवाड़ी के कोसली में पहुंचे खट्टर से पूछा गया था कि सीएम Nayab Saini ने दुष्यंत चौटाला पर लग रहे घोटालों के आरोपों पर जांच की बात कही है, जिसके बाद खट्टर ने कहा कि जो भी दोषी होगा उस पर कार्रवाई जरूर होगी और निर्दोष को घबराने की कोई जरूरत नहीं है। खट्टर ने आगे कहा कि जो आरोप किसी पर भी लगते हैं, केवल एक नाम नहीं, कभी भी आरोप कोई भी लगाता है तो हम पहले आरोप लगाने वाले की तसल्ली करते हैं, जिस पर आरोप लगाया उसकी भी जाँच कराते हैं, दोषी को बख्शते नहीं और निर्दोष को कुछ होता नहीं है। बता दें कि पंचकुला में प्रेस वार्ता के दौरान सीएम Nayab Saini ने कहा था कि अगर एप्लीकेशन आती है तो दुष्यंत चौटाला पर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच कराएंगे। सरपंच एसोसिएशन हरियाणा ने लोकसभा चुनाव में भाजपा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। सोमवार को करनाल में सरपंच एसोसिएशन ने प्रदेश में आईएनडीआईए गठबंधन को समर्थन देने का ऐलान कर दिया। एसोसिएशन ने कहा कि वह लोकतांत्रिक तरीके से बीजेपी का विरोध करेंगे और भाजपा के उम्मीदवारों की गांव में एंट्री तक नहीं होने देंगे। सोमवार को यह फैसला हरियाणा सरपंच एसोसिएशन ने करनाल के जाट भवन में मीटिंग के बाद लिया गया। मीटिंग की अध्यक्षता हरियाणा के सरपंच एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष रणबीर सैमन ने की। सरपंचों ने प्रदेश सरकार की नीतियों का विरोध करते हुए सरकार पर पंचायतों के अधिकार समाप्त करने के आरोप लगाए। तो वहीं सरपंच एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष रणबीर सैमन और अन्य सरपंचों ने कहा कि प्रदेश सरकार ने हर वर्ग की मांग को लाठीचार्ज से दबाने का काम किया है। पंचायतों के अधिकार छीन लिए, जिससे सरपंच गांव में विकास कार्य नहीं करवा पाए। उन्होंने कहा कि अब चुनाव में बीजेपी और जेजेपी को सबक सिखाने और सरपंचों की ताकत दिखाने का समय आ गया है। उन्होंने ऐलान किया कि लोकसभा चुनाव में सरपंच बीजेपी उम्मीदवारों का पुरजोर विरोध करेंगे और उन्हें गाँव में घुसने तक नहीं देंगे। सरकार की सहयोगी वहीं वहीं सरकार की सहयोगी रही जेजेपी खत्म हो चुकी है। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में सरपंच एसोसिएशन करनाल में एक बड़ी रैली करेगी और लोकसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन का समर्थन करेगी।
भारतीय शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स पाँच सौ साठ दशमलव दो नौ अंक की तेजी के साथ तिहत्तर हजार छह सौ अड़तालीस दशमलव छह दो के स्तर पर क्लोज हुआ। वहीं निफ्टी में भी एक सौ नवासी दशमलव चार शून्य अंकों की तेजी दिखाई दी और ये बाईस हजार तीन सौ छत्तीस दशमलव चार शून्य के स्तर पर बंद हुआ। कारोबार में सेंसेक्स के तीस शेयरों में छब्बीस में तेजी तो वहीं चार में गिरावट देखने को मिली। वहीं दस ग्राम चौबीस कैरेट सोना दो सौ तैंतालीस रूपए सस्ता होकर तिहत्तर हजार एक सौ इकसठ रूपए के स्तर पर पहुंच गया है। वहीं एक किलोग्राम चांदी की बात करें तो नौ सौ चौदह रूपए सस्ती हुई है, ये इक्यासी हजार नौ सौ उनतालीस रूपए में बिक रही है। इसी साल अब तक सोने के दाम नौ हजार आठ सौ नौ रुपए तक बढ़ चुके हैं। उधर चांदी भी आठ हजार पाँच सौ चौवालीस रुपए महंगी हो चुकी है। वहीं दिल्ली में दस ग्राम बाईस कैरेट सोने की कीमत की बात करें तो सड़सठ हजार सात सौ रुपए और दस ग्राम चौबीस कैरेट सोने की कीमत तिहत्तर हजार आठ सौ चालीस रुपए पहुंच गई है। वहीं एक डॉलर का दाम तिरासी रुपए सैंतीस पैसे के स्तर पर क्लोज हुआ। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।